हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे से होंगे। Billu didi ki duniya में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं कार्डबोर्ड से कुछ ऐसा जो हमारे बहुत काम आने वाला है, स्पेशली उनके लिए जिन्हें हमेशा ही ये शिकायत रहती है कि घर में सामान बहुत है लेकिन कहाँ रखें वो जगह नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये एक कार्डबोर्ड मेरे पास पड़ा हुआ था। आ, ये कोई ऑनलाइन शॉपिंग का आप इस पर देख रहे हैं। हाँ, ये ऑनलाइन शॉपिंग का ही कार्डबोर्ड है। तो ये बॉक्स के जो ऊपर के जो पार्ट्स होते हैं वो मैंने काट दिए हैं। इसके बाद जो नीचे वाला पार्ट है उसको भी मैंने काट दिया है। इसके बाद जो ऊपर एक साइड से ऊपर वाला हिस्सा मैंने बीच में से एक जैसा काट लिया है जो दोनों साइड से बराबर हो। उसको काटने के बाद मैंने जो साइड्स की जो वॉल्स हैं इस कार्टून की, उनको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए इसी के जो पार्ट्स हमने काटे थे वो मैंने इस पर चिपका दिए हैं साइड में। तो ग्लू गन की हेल्प ली है मैंने यहाँ पर। आप चाहें तो फेविकॉल से भी चिपका सकते हैं, फेविकॉल से भी काफ़ी अच्छे से चिपकता है। इसके बाद यहाँ पर मैंने ग्लू गन से ही इसका जो ऊपर अभी अब इस तरफ ऊपर खाली हो गया था ना, तो इस तरफ ऊपर कुछ लगाना था, तो फिर मैंने दो पीसेस को जोड़कर इसका बेस बनाया है। आप चाहें तो अगर आपके पास इतना बड़ा स्क्वायर साइज शेप का मिल जाए तो आप वो भी लगा सकते हैं। इसके बाद मैंने इसको ग्लू गन से लगा दिया है प्रॉपर शेप में, और जो आप पीछे का पार्ट देख रहे हैं उसको भी मैंने एक कार्डबोर्ड से पैक कर दिया है। पर पहले मैंने इसको पैक किया है और उसके बाद उसको पैक किया है, जिससे कि सपोर्ट बना रहे, दोनों को एक दूसरे का सपोर्ट बना रहेगा तो वो गिरेंगे नहीं। आ, इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं ग्लू गन से लगाने के बाद मैंने मास्किंग टेप का यूज़ किया है, जिससे कि ये अच्छे से इसके जो एजेस हैं वो सिक्योर हो जाएं, निकले नहीं, और जब हम इस पर ऊपर लेयर करेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी हमको। तो ये मैंने मास्किंग टेप दोनों साइड लगा दिया है इसमें, आप देख सकते हैं। और पीछे का जो पार्ट है उस पर भी मैंने प्रॉपर मास्किंग टेप लगाया हुआ था। अब इसके बाद हम जो है ये कुछ मेरे मेरे पास बॉक्सेस पड़े हुए हैं, इन बॉक्सेस के साइज़ से नाप कर मैंने यहाँ पर कुछ स्ट्रिप्स लगाए हैं, कार्डबोर्ड स्ट्रिप ही लगाए हैं। कार्डबोर्ड स्ट्रिप्स को मैंने बराबर साइज़ में काट लिया है। आ, आइडिया नहीं था कि कितने स्ट्रिप्स लगेंगे, तो मैंने काफ़ी सारे स्ट्रिप्स काट कर रख लिए हैं और यहाँ पर लगाती जा रही हूँ। अभी मैंने एक एक स्ट्रिप लगाया है। मैंने सोचा पहले साइज़ चेक कर लेती हूँ, फिर उसी के अकॉर्डिंग बाकी और स्ट्रिप जितने भी लगेंगे उसके ऊपर लगाती जाऊँगी। तो पहले मैंने साइज़ के अकॉर्डिंग सारे स्ट्रिप्स मैंने एक एक लगा लिए हैं दोनों साइड।
इसके बाद मैंने इनको निकाल कर बॉक्सेस को दोबारा से उन स्ट्रिप्स के ऊपर एक एक और स्ट्रिप्स लगाए हैं। दो स्ट्रिप से मेरा काम हो गया था, आप चाहें तो ज़्यादा भी लगा सकते हैं, मेरा काम लेकिन दो स्ट्रिप से हो गया था। वो इजीली स्लाइड कर रहे थे बॉक्सेस, सो मुझे लगा कि दो स्ट्रिप्स ही काफ़ी हैं इसके लिए। इसके बाद नीचे वाले जो पोर्शन है, सबसे नीचे वाला जो बॉक्स लगाना है मुझे, उसके लिए मैंने जो सबसे नीचे वाला जो बेस रहेगा उस पर भी मैंने दो स्ट्रिप्स लगा ली हैं। तो इस तरीके से इनको मैंने चारों तरफ से पैक कर दिया है पहले बॉक्सेस को। आ, ये देखिए आप, मैं इनके ऊपर एक एक स्ट्रिप्स और लगा रही हूँ। तो इन स्ट्रिप्स को लगाने के बाद मैंने नीचे की तरफ भी स्ट्रिप्स लगा दी हैं इनके ऊपर, जिससे कि नीचे वाला जो बॉक्स है उसको भी सपोर्ट रहेगा, वो भी आसानी से स्लाइड कर पाएगा। तो यहाँ पर मैंने लगा दी हैं ये स्ट्रिप्स। तब तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो उसे लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए, ये स्ट्रिप्स मैंने यहाँ पर लगा दी हैं। इसके बाद जो है, ये जो आप बॉक्सेस देख रहे हैं, जो मुझे इस बॉक्स के अंदर स्लाइड कराने हैं, इनको भी मैंने बीच में से काटा है, क्योंकि सामान रखने के लिए कोई तो स्पेस चाहिए ना। तो यहाँ पर मैंने पहले साइज़ से लाइन कर खींच लिया था, मार्क कर लिया था मैंने साइज़ से, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है मैंने इसको फिर काट लिया है। ये आप देख रहे हैं कार्डबोर्ड कटर है, ये आसानी से अवेलेबल हो जाता है किसी भी स्टेशनरी पर। हाँ, ये इसकी जो पॉइंट है वो ख़राब होने लग जाता है, तो आप उसको काट के निकाल सकते हैं और फिर उसको यूज़ कर सकते हैं नीचे वाला पोर्शन। तो मेरे हिसाब से तो ये बहुत यूज़फुल है, आ, बहुत अच्छे से आराम से इससे जो है कार्डबोर्ड कट जाता है। बट हाँ, बच्चों की पहुंच से इसको दूर रखना होता है, तो जिनके भी घर में बच्चे हैं उन्हें इसको बहुत ध्यान से रखना है। तो जब मैंने इस बॉक्स को काटा, उसके बाद अंदर मुझे दो चीज़ें और कुछ प्रॉब्लम दिखी, तो फिर मैंने इन दोनों को भी काट लिया था। ये देखिए, यहाँ नीचे और ऊपर सभी तरफ मैंने स्ट्रिप्स लगा दी हैं। अब मैं इस पर लगा रही हूँ ये वॉलपेपर। ये स्टिकी वॉलपेपर है जो आपको किसी भी ऑनलाइन साइट पर इजीली अवेलेबल है और 150 टू 200 की रेंज में आसानी से मिल जाता है। तो यही वॉलपेपर मैं लगा रही हूँ। मैंने इसको काफ़ी पहले मंगाया था लेकिन यूज़ नहीं कर पाई थी, तो मैंने सोचा कि अभी इसको इसी पर यूज़ कर लेती हूँ। तो कलर करने से बेटर है कि मैं इसको वॉलपेपर इस पर लगा दूँ, तो काम जल्दी भी हो जाएगा आ, और जो है ये वॉलपेपर मेरे पास जो रखा हुआ था ये भी यूज़ में आ जाएगा। तो पहले तो मुझे थोड़ा डर लग रहा था कि मैं इसको कैसे स्टिक करूँगी, तो मैंने भी एक दो वीडियोस देखे हुए हैं, पर पता नहीं था कि ये इतनी आसानी से लग जाता है। मुझे लग रहा था कि मुझे शायद कोई एफ़र्ट लगाने पड़ेंगे या कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग की ज़रूरत है, पर नहीं, इसके लिए कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही आसानी से लग जाता है, बहुत ही आसानी से ये स्टिक भी अच्छे से होता है और कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। बस आपको इसके ये ध्यान रखना होता है कि इसमें कोई बबल्स ना आए बीच में और ना ही कोई सिलवटें आएँ, जिससे कि ये एक जैसा स्मूथ दिखे। तो मैंने इस पर पूरे पे वॉलपेपर लगा लिया है और जो ये जो बॉक्सेस थे इन पर भी मैंने फ्रंट में ही लगाया है सिर्फ, बाकी पूरे बॉक्स पर मैंने नहीं लगाया है। आप चाहें तो पूरे पर भी लगा सकते हैं, बट मुझे नहीं ज़रूरत लगी पूरे पर लगाने की, तो मैंने इसमें फ्रंट फ्रंट पर ही इसको लगाया है। तो बस इसको इसके साइज़ से मैंने काट लिया है और इसको इस तरीके से मैंने इस पेस्ट कर दिया है, जैसे उसमें पेस्ट किया था इसी तरीके से मैंने इसमें पेस्ट कर दिया है। इसके लिए मुझे बिल्कुल एफर्ट नहीं करना पड़ा, बस बहुत ही ईजीली और बहुत ही जल्दी काम हो गया। अगर मैं इसको कलर करने जाती तो शायद मुझे टाइम लग जाता, कलर में भी उतनी फिनिशिंग तो आ जाती पर टाइम ज़रूर बहुत लग जाता। तो ये बहुत अच्छे से स्टिक हो चुका है अभी, और ये पूरा चारों तरफ से मैंने इसको प्रॉपर स्टिक कर दिया था। तो आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर मुझसे कोई मिस्टेक हुई हो तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आ, तो ये यहाँ पर देखिए मैंने इसको चारों तरफ से स्टिक कर लिया है। अंदर की साइड मैंने इस बॉक्स के अंदर वाइट कलर का वॉलपेपर लगाया हुआ है। आपके पास वाइट कलर का वॉलपेपर ना हो तो कोई भी आप पेपर लगा सकते हैं, या कोई आपके पास वेस्ट क्लॉथ पड़ा हुआ हो तो वो भी स्टिक कर सकते हैं इसमें अंदर की तरफ, क्योंकि हम इसमें सामान रखेंगे तो हम इसमें कुछ भी सॉफ्ट सा मटेरियल लगा सकते हैं। बस ये तैयार हैं और इसको मैंने फिट कर दिया है और इसमें मैंने गैप दिया है बीच बीच में, जिससे कि इनको खोलने के लिए मुझे किसी हैंडल की ज़रूरत ना पड़े। तो बस, लेकिन अभी ये काम रह गया था कि इसके नीचे क्या लगाऊं। तो मेरे पास ये वुडन के ब्लॉक्स पड़े हुए थे, मैंने इन्हीं को यूज़ किया है। आप चाहें तो बॉटल के कैप्स भी यूज़ कर सकते हैं। आपको फोर कैप्स यूज़ करने पड़ेंगे चारों कोनों के लिए। आ, मैंने ये वुडन के ब्लॉक्स यूज़ किए हैं, ये मेरे पास पड़े हुए थे तो मैंने इन्हीं को यूज़ कर लिया है। और ये हमारा ड्रॉअर तैयार है। I hope मेरे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, ये मेरा आइडिया कैसा लगा आपको। और मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कीजिए और bell icon दबाना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच जाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखिएगा।